नमस्कार दोस्तों, कई जगहों पर लौकी को घीया के नाम से भी जाना जाता है लौकी के सबसे अच्छी बात ये है कि ये बेहर आसानी से मिल जाती है इसके अलावा लौकी में कई ऐसे गुण होते है जो कुछ गंभीर बिमारियों में और सदी की तरह काम करते है आम तर पर लोग लौकी खाने से बचते हैं कुछ को इसका स्वात पसंद नहीं होता है तो पता ही नहीं होता कि ये किदनी फैदे मन वाली चीज है लौकी एक बेहत फैदे मन अब्ची है जिसके इस्तिमाल से आप कई तरह के बिमारियों से रहत पा सकते है तो आई ये लोकी के बेतरिन फैदों के बारे में जानते है पोशक तत्तों से भरपूर लोकी में कई तरह के प्रोटीन विटामिन और लवन पाया जाते है इसमें विटामिन A, विटामिन C, कैलसियम ऐरन, मैंगनिसियम पोटेसियम और जिंक पाया जाता है ये पोशक तत्तों सरीर की कई आवसकताओं की पूर्ती करते हैं और सरीर को बिमारियों से सुरक्षित भी रखते हैं वजन कम करने में मददगार कुछी लोगों को ये पता होगा कि लोकी खाने से वजन कम होता है आपको सायद इस बात पर यकिन न हो लेकिन किसी भी दूसरी चीज की तुलना में लोगी ज्यादा तेजिसे वजन कम करती है आप चाहे तो लोगी का जूस नियमित रूप से पी सकते है इसके अलावा आप चाहे तो इसे उबाल कर नमक डाल कर भी इस्तेमाल में ला सकते है मधू में है रोग्यों के लिए मधू में के रोग्यों के लिए लोगी किसी वर्दान से कम नहीं है प्रतिजिन सुवा उठकर खाली पेट लोगी का जूस पीना मदू में मरीजों के लिए बहुत फैदेमन होता है नेचुरल ग्लो के लिए लवकी में नेचुरल वाटर होता है ऐसे मेज के नियमित इस्तिमाल से प्रकृतिक रूप से चेहरी की रंगत निखरती है आप चाहे तो इसके जूस का सेवन कर सकते है या फिर उसकी कुछ मात्रा हाथेली में लेकर चेहरे पर मसाज कर सकते है इसके अलावा लवकी की एक स्लाइस को काट कर चेहरे पर मसाज करने से भी चेहरे पर निखार आता है पाचन क्रिया को दुरूस्त रखे अगर आपको पाचन प्रिया से जोड़ी कोई समस्या है तो लवकी का जूस आपके लिए बहतरिन उपाय है लवकी का जूस काफी हल्का होता है और इसमें कई ऐसे ततो होते हैं जो कब्ज और गैस की समस्या में राहत देने का काम करते है कोलेश्टरॉल को नियंत्रित करे लवकी का इस्तेमाल करना दिल के लिए बेहत फैदेवन होता है इसके इस्तिमाल से हानिकारक कोलेश्टरॉल कम हो जाता है कोलेश्टरॉल की मातरा अधिक होने से दिल से जूड़ी कई बिमारिया होने के खत्रा बढ़ जाता है तो दोस्तों